हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Diagonal relationship between boron and silicon के बारे में। इसमें हम डिस्कस करेंगे कि boron और silicon कौन-कौन सी सिमिलर प्रॉपर्टीज शो करते हैं। देखिए, जब कोई एलिमेंट अपने नेक्स्ट ग्रुप के नेक्स्ट पीरियड के एलिमेंट से सिमिलर प्रॉपर्टीज शो करता है तो उसको हम Diagonal relationship कहते हैं। अब पीरियोडिक टेबल में boron और silicon डायगोनली प्लेस्ड होते हैं, इसलिए ये सिमिलर प्रॉपर्टीज शो करते हैं। अब सिमिलर प्रॉपर्टीज का रीजन इनकी अप्रॉक्स सिमिलर साइज होती हैं। अब boron और silicon कौन-कौन सी सिमिलर प्रॉपर्टीज शो करते हैं तो उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं प्रिपरेशन की। तो देखिए, दोनों एलिमेंट्स को इनके ऑक्साइड का रिडक्शन मैग्नीशियम के थ्रू करके प्रिपेयर किया जा सकता है। फिर बात करते हैं एक्शन ऑफ एल्कलीज। तो देखिए, दोनों एलिमेंट्स एल्कलीज में डिसॉल्व हो जाते हैं। boron की बात करें तो ये फ्यूज्ड एल्कली में डिसॉल्व होता है और silicon फ्यूज्ड और एक्वस दोनों तरह के एल्कलीज में डिसॉल्व हो जाता है। अब जो boron है वो एल्कली के साथ मेटाबोरेट बनाएगा और जो silicon है वो एल्कली के साथ मेटासिलिकेट बनाएगा। ये हो जाएगी इनकी रिएक्शंस और इस रिएक्शन से हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा action of water and non oxidising agent. तो देखिए, ये दोनों ही एलिमेंट वाटर और नॉन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स के साथ रिएक्शन शो नहीं करते हैं। फिर बात करें अकरेंस की, तो इनमें से कोई भी एलिमेंट फ्री स्टेट में अकर नहीं होता है। ये दोनों ऑक्सी कंपाउंड्स के फॉर्म में मिलते हैं, जैसे बोरेट्स हो गए या सिलिकेट्स हो गए। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा नॉन मेटलिक कैरेक्टर। देखिए, अगर हम दोनों एलिमेंट्स की बात करें तो ये केमिकली नॉन मेटल्स होते हैं और हीट और इलेक्ट्रिसिटी के बैड कंडक्टर्स होते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा एलोट्रोपिक फॉर्म्स। देखिए, दोनों एलिमेंट्स दो एलोट्रोपिक फॉर्म्स शो करते हैं, एक हो जाएगी एमॉर्फस और दूसरी हो जाएगी क्रिस्टलाइन। अब क्रिस्टलाइन फॉर्म की बात करें तो दोनों एलिमेंट्स के लिए ये फॉर्म एमॉर्फस फॉर्म से हार्ड और लेस रिएक्टिव होती हैं। फिर बात करें density, electron negativity, ionization potential और बॉइलिंग पॉइंट की, तो दोनों एलिमेंट्स के लिए इन प्रॉपर्टीज की वैल्यू ऑलमोस्ट सेम होती हैं।
फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा मेल्टिंग पॉइंट्स। देखिए दोनों एलिमेंट्स के लिए मेल्टिंग पॉइंट्स की वैल्यू हाई होती है। ये हो जाएगी इनके लिए मेल्टिंग पॉइंट्स की वैल्यूज। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट कंपाउंड्स। दोनों ही एलिमेंट्स कोवेलेंट कंपाउंड्स बनाते हैं, जैसे हाइड्राइड्स, हैलाइड्स और ऑक्साइड्स। ये हो जाएंगे इनके हाइड्राइड्स के एग्जाम्पल, ये हो जाएंगे हैलाइड्स के और ये हो जाएंगे ऑक्साइड्स के एग्जाम्पल। फिर बात करते हैं रिएक्टिविटी की। तो ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर दोनों एलिमेंट्स नॉर्मली इनर्ट होते हैं और एयर से ऑक्सीडाइज नहीं होते हैं और दूसरे एलिमेंट्स या डाइल्यूट एसिड्स के साथ रिएक्शन शो नहीं करते हैं। अब देखिए अगर टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो इनकी रिएक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है और ये एलिमेंट्स हायर टेम्परेचर पर मेटल्स और नॉन मेटल्स के साथ रिएक्शन करते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा कॉम्बिनेशन विथ मेटल्स। देखिए जब boron और silicon की रिएक्शन मैग्नीशियम के साथ होती है तो boron बोराइड बनाएगा और silicon सिलिसाइड बनाएगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा ऑक्साइड्स। तो देखिए दोनों मेटल ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके ऑक्साइड्स बनाते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा हैलाइड्स। तो देखिए दोनों ही एलिमेंट्स हैलाइड्स का फॉर्मेशन करते हैं। ये हो जाएगी इनकी हैलाइड्स फॉर्मेशन की रिएक्शंस। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ ऑक्सी सॉल्ट्स। तो देखिए दोनों ही एलिमेंट्स किसी भी तरह के ऑक्सी सॉल्ट्स नहीं बनाते हैं। फिर बात करें हाइड्राइड्स की, तो boron बोरेंस बनाता है और silicon सिलेंस बनाता है। बोरेंस boron के हाइड्राइड्स हो जाएंगे और सिलेंस silicon के हाइड्राइड्स हो जाएंगे और ये हो जाएगी इनकी रिएक्शंस जिसमें बोरेंस और सिलेंस का फॉर्मेशन होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा सल्फाइड्स। देखिए दोनों एलिमेंट्स अगर सल्फर के साथ कंबाइन होते हैं तो सल्फाइड्स बनाते हैं और इनके जो सल्फाइड्स होते हैं वो वाटर के साथ रिएक्शन करके H two S gas liberate करते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा नाइट्राइड्स। देखिए दोनों एलिमेंट्स नाइट्रोजन के साथ कंबाइन होके नाइट्राइड्स बनाते हैं और ये जो नाइट्राइड्स हैं वो स्टीम से रिएक्शन करके अमोनिया रिलीज करते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा कार्बाइड्स। देखिए अगर इनके ऑक्साइड्स कार्बन के साथ डायरेक्ट रिएक्शन करते हैं तो इनके कार्बाइड्स ऑब्टेन होते हैं। अब ये कार्बाइड्स कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड्स होते हैं जो कि वाटर के टुवर्ड्स इनर्ट होते हैं और हार्ड सब्सटेंसेस होते हैं, इसलिए इनका यूज एब्रेसिव के फॉर्म में किया जाता है।
फिर नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्सेस। तो देखिए दोनों एलिमेंट्स कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। ये हो जाएगा boron का कॉम्प्लेक्स जिसको हम हाइड्रोफ्लुओबोरिक एसिड कहते हैं, और ये हो जाएगा silicon का कॉम्प्लेक्स जिसको हम फ्लुओसिलिसिक एसिड कहते हैं।